हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त रानू एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके और हमारे इस YouTube channel smart tech में। दोस्तों हर बार की तरह इस बार भी आज हम आप सभी के लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएड के एडमिशन की प्रक्रिया के बारे में। यहां पर अगर आप madhya pradesh के निवासी हो तो किस तरीके से आपको बीएड की काउंसलिंग या फिर BA plus BEd, BSc plus BEd, M.Ed, B.P.Ed या फिर फिजिकल Education जैसे किसी भी तरह के कोर्सेज को करना चाहते हो, अभी अभी ग्रेजुएशन की है या फिर ट्वेल्थ पास आउट किया है, तो यहाँ पर आप भी Education लाइन में जाना चाहते होंगे, तो जिसके लिए आपको बीएड या फिर डीएड करनी होती है। डीएड के लिए तो मैं पहले से इससे पहले भी एक वीडियो बनाकर डाल चुका हूँ किस तरीके से आपको डीएड की काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग लेना है, लेकिन आज हम बात करने वाले बीएड की काउंसलिंग प्रक्रिया के बारे में। तो अगर आप भी madhya pradesh में रहकर madhya pradesh के निवासी हो और बीएड का कोर्स करना चाहते हो या फिर बीएड से रिलेटेड कोई भी कोर्स, तो यहाँ पर आज की इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहेगा। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर रोज सुबह आठ बजे इसी तरह की वीडियोस अपलोड करता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको अपना कंप्यूटर ओपन कर लेना है या फिर मोबाइल। मोबाइल में आपको यहाँ पर क्रोम ओपन कर लेना है। क्रोम पर यहाँ पर आपको सर्च कर देना है H E D space M P online. जैसे ही लिखकर सर्च करोगे तो फर्स्ट लिंक आ जाएगी। सिंपली यहाँ पर आपको फर्स्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखेगा। थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है तो देखिए यहाँ पर N C T E course counselling लिखा देखेगा। सिंपली यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से आपको कुछ डिटेल्स वगैरह रजिस्ट्रेशन की और काउंसलिंग की देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले तो दो स्टेप होते हैं, ठीक है ना। पहला स्टेप होता है आपका रजिस्ट्रेशन का। रजिस्ट्रेशन की लिंक यहाँ पर दी गई है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। जैसे कि बीएड करना चाहते हो, ओनली बीएड, तो यहाँ पर फर्स्ट लिंक पर क्लिक करें। B.P.Ed करना चाहते हो तब भी फर्स्ट लिंक पर, बीएड M.Ed दोनों एक साथ करना चाहते हो तब भी फर्स्ट लिंक पर। लेकिन अगर आप बीएड प्लस बीए और बीएड प्लस बीएससी या फिर बीएलएड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको सेकंड नंबर की लिंक पर क्लिक करना है। और यहाँ पर बीएड पार्ट टाइम जो दिया गया है वो आपके लिए नहीं होता है, वो होता है गवर्नमेंट टीचर्स के लिए या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए, जो कि जो कि जॉब के साथ साथ यहाँ पर बीएड का कोर्स करना चाहते हो तो उनके लिए ये ऑप्शंस होता है। अगर आप भी कोई गवर्नमेंट जॉब करते हो तो यहाँ पर इस पार्ट टाइम बीएड के कोर्स को कर सकते हो, ठीक है ना। सिंपली बीएड की तरह ही होता है। अब यहाँ पर बात आती है रजिस्ट्रेशन की, तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं। यहाँ पर अगर आप बीएड करना चाहते हो तो फर्स्ट लिंक पर क्लिक करें। यहाँ पर सिंपली आपको अपनी बेसिक डिटेल्स भर देनी है। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन के जरिए यहाँ पर बीएड करना चाहते हो तो यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन सेलेक्ट करना होगा और उसी की डिटेल्स आपको यहाँ पर फिलअप करनी होगी।
अगर आप ग्रेजुएशन से यहाँ पर बीएड करना चाहते हो तो ग्रेजुएशन सेलेक्ट करना होगा और उसी की परसेंटेज वगैरह यहाँ पर भरनी होगी। यहाँ पर दोस्तों रजिस्ट्रेशन में एक चीज़ प्लस कर दी गई है दो हज़ार बाईस तेईस में। यहाँ पर वो चीज़ है कि यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। पहले नहीं करने होते थे डॉक्यूमेंट्स अपलोड, लेकिन इस साल से एक नया नियम आ गया है कि यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे और उसकी जो वेरिफिकेशन होंगे फॉर्म के ऑनलाइन ही किए जाएंगे। जिन डॉक्यूमेंट्स को आपने अपलोड किया है उन्हीं डॉक्यूमेंट्स के आधार पर। इसीलिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने में सावधानी बरतें और यहाँ पर सही तरीके से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें। मैं यहाँ पर मोटे तौर पर आपको बता देता हूँ यहाँ पर आपको क्या-क्या अपलोड करना है। यहाँ पर सिंपली आपको टेंथ की मार्कशीट जो कि डेट ऑफ बर्थ प्रूफ होने वाली है। अगर आप ग्रेजुएशन के थ्रू बीएड करना चाहते हो तो ग्रेजुएशन की अपलोड करें मार्कशीट, नहीं तो पोस्ट ग्रेजुएशन फाइनल की ही करें, ठीक है ना। और यहाँ पर एक चीज़ का विशेष ध्यान दें कि यहाँ पर आपके जाति और निवास, ऑफलाइन वाला पुराना जाति हो तो वो नहीं चलेगा, ना ही निवास चलेगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आपके फॉर्म का वेरिफिकेशन नहीं होगा, जिस वजह से आपका लिस्ट में नाम नहीं आ सकेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये तो हो गई रजिस्ट्रेशन की बात। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर अगर आप सारी चीज़ें ओरिजिनल अपलोड करते हो, सही तरीके से फॉर्म भरते हो, रजिस्ट्रेशन करते हो, तो यहाँ पर आपका वेरीफाइड तो हो जाएगा ऑनलाइन ही। इसके बाद अब यहाँ पर बात आती है काउंसलिंग की। तो यहाँ पर काउंसलिंग के लिए देखिए यहाँ पर जो भी आप कोर्स वगैरह करना चाहते हो, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर आपने बीएड के लिए अप्लाई किया है, ठीक है ना, तो यहाँ पर आपको देखिए कुछ ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। जैसे कि अगर आप बीएड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा बीएड के ग्रीन कलर के कॉलम पर। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको प्रवेश प्रक्रिया के बटन पर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से आपको डिटेल्स दिखेगी। अभी इसके नीचे एक ऑप्शन नहीं आ रहा है, लेकिन आप ओपन करोगे तो आपके में चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पर सेकंड नंबर पर। तो उसी चॉइस फिलिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग ले लेना है, ठीक है ना। यहाँ पर जितने भी आप अपने नज़दीकी कॉलेज वगैरह डालना चाहो काउंसलिंग के द्वारा वो डाल सकते हो। डालने के बाद पचास रुपये की पेमेंट करनी होती है। अगर आप एससी के कैंडिडेट हो तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फीस आपकी यहाँ पर मात्र एक सौ पच्चीस रुपये रहेगी और ओबीसी जनरल के कैंडिडेट हो तो यहाँ पर आपकी रजिस्ट्रेशन फीस ढाई सौ रुपये रहेगी। बाकी चॉइस फिलिंग के लिए बाकी चॉइस फिलिंग की फीस सभी के लिए समान रहेगी पचास रुपये, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात आती है कि यहाँ पर डेट वगैरह कैसे चेक करना है, किसकी कैसी क्या डेट है। तो यहाँ पर सिंपली आपको दोबारा से होम बटन पर मैं आ जाता हूँ। तो यहाँ पर आपको दोबारा से इसी ऑप्शन पर आ जाना है जहाँ पर मैं पहले आया था। अब थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। तो यहाँ पर देखिए rule book and counselling schedule यहाँ पर दिया गया है कोई लिंक में, यहाँ पर राइट साइड में नीचे की तरफ। तो यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है तो एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड होकर आ जाएगी। यहाँ पर काउंसलिंग से related first round, second round, third round, सभी राउंडों की यहाँ पर क्या कैसी का डेट वगैरह रखी गई है, कब तक अलॉटमेंट आएंगे, कब तक लिस्ट आएगी, कब तक फॉर्म भरेंगे, क्या कैसी यह डिटेल है, पूरी सारी की सारी डिटेल्स इस छियालीस पेजेस के पीडीएफ में आपको देखने को मिल जाएगी। ये पूरा पीडीएफ हिंदी में है तो आपको रीड करने में भी प्रॉब्लम नहीं होगी।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यहां पर अगर आप बीएड करना चाहते हो, madhya pradesh के निवासी हो, तो यहां पर सारे रूल्स एंड कंडीशंस आपको समझ आ चुके होंगे। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल वगैरह रहता है तो आप दिए गए इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर सकते हो, वहां पर अपने सवाल को पूछ सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।